पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के चुनाव में गोलियां चल रही है, बम पटके जा रहे हैं, आपस में जिस प्रकार से टकराव हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, ये कहीं ना कहीं अच्छे वातावरण को नहीं दर्शाता है। इन सब चीजों के लिए अगर कोई दोषी है तो सत्ता में बैठी पार्टियां हैं। आपस में जो ऐसे जो सत्ता में बैठी पार्टियां हैं महागठबंधन में, उसी में टकराव हो रहा है। दूसरे में केवल सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए साथ हैं, लेकिन उनको समाज से और राज्य से कोई मतलब नहीं है, उसके विकास का कोई मायने नहीं है।
बिना डरे कैसे वो गोलियां कैंपस में चला रहे हैं।
ये सब के लिए जो ऐसे दर्शाता है कि जिस प्रकार से प्रशासन मूक दर्शक बनी हुई है, प्रशासन की तैयारी नहीं थी और सत्ता में बैठे दोनों दल आपस में पहले से तैयारी किए थे, कैसे जो ऐसे चुनाव जीता जाए, किस प्रकार से जो भी वहां जिस प्रकार का रणनीति अपनाना हो अपनाइए, गोली चलाना हो, बम चलाना हो, मारपीट करना हो, लेकिन किसी न किसी प्रकार से चुनाव जीत कर करके आइए। सरकार कहीं ना कहीं प्रशासन के ऊपर दबाव बनाया कि आप चुपचाप रहिए और प्रशासन मूक दर्शक बनकर करके देखती रही।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। पटना विश्वविद्यालय में आज छात्र संघ का वोटिंग था और उस दौरान मैं वहां पर रिपोर्टिंग कर रही थी और मैं पूरा पहले आपको वहां का हाल बताती हूं कि क्या हुआ। सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगी कि अभी उपचुनाव आपने देखा ही कि मोकामा और गोपालगंज में उपचुनाव हुए, उतना वहाँ पर इस तरह के जो माहौल नहीं बने जितना कि माहौल आपका पटना विश्वविद्यालय में बन गया। जब मैं वहाँ खबर कर रही थी तो उस दौरान इतना हड़कंप मच गया, लोग एक दूसरे भागने लगे और भगदड़ में गोलियां भी चलने लगी, फायरिंग भी होने लगी और हम लोग को कहा गया कि आप लोग अपना कैमरा बंद कीजिए, कैमरा को भी पटक दिया गया। चलिए, आज हमारे साथ बीजेपी से प्रेम रंजन पटेल जी हैं, हम इन्हीं से बात करते हैं कि क्या शिक्षा जहाँ पर आदमी ग्रहण करता है, क्या वैसे संस्थान में इस तरह की राजनीति करना कहाँ तक सही है?
बहुत ही दुखद घटना है। जो शैक्षणिक संस्थान होते हैं वो चरित्र निर्माण का स्थान होता है। वहां से लोग शिक्षा ग्रहण कर कर करके पूरे जीवन का चरित्र जो है से अपना बनाते हैं और जब चरित्र बनाकर करके वहां से निकलते हैं तो समाज के अंदर में भी अगर जिस क्षेत्र में भी काम करते हैं उस क्षेत्र में उस चरित्र का बहुत महत्व रखता है। लेकिन जिस प्रकार से पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के चुनाव में गोलियां चल रही है, बम पटके जा रहे हैं, आपस में जिस प्रकार से टकराव हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, ये कहीं ना कहीं अच्छे वातावरण को नहीं दर्शाता है। प्रशासन को जिस प्रकार से वहां व्यवस्थाएं करनी चाहिए थी वो व्यवस्थाएं नहीं कर सकी। और मैं तो मानता हूं कि इन सब चीजों के लिए अगर कोई दोषी है तो सत्ता में बैठी पार्टियां हैं। आपस में जो ऐसे जो सत्ता में बैठी पार्टियां हैं महागठबंधन में, उसी में टकराव हो रहा है, उसी में आपस में झगड़े हो रहे हैं, उसी के दो गुटों में जो छात्र संघ है उसमें लड़ाई हो रहा है, जिसके कारण ये स्थिति बनी है।
अच्छा, मतलब हाँ, आपने जो कहा मैं भी वो देखी थी कि वहाँ पर जदयू और आरजेडी के अलग अलग छात्र वहाँ पे खड़े थे। तो जैसे कि गठबंधन है लेकिन फिर भी ये लोग अलग अलग खड़े हैं, तो क्या मतलब उसी की वजह से ये चीज़ है?
इस बात को दर्शाता है कि जब आपस में ही लड़ रहे हैं, दोनों में टकराव हो रहा है, मारपीट की नौबत आ गई, तो महागठबंधन में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। ये ऊपर की राजनीति को, विश्वविद्यालय की राजनीति, छात्र की राजनीति को दर्शाता है कि आपस में मतैक है, मतभिन्नता है, दूसरे में केवल सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए साथ हैं, लेकिन उनको समाज से और राज्य से कोई मतलब नहीं है, उसके विकास का कोई मायने नहीं है कि समाज का कैसे निर्माण होगा, कैसे राज्य का विकास होगा, इसका कोई उनके पास कोई न ब्लूप्रिंट है, न कोई जो है से उसके लिए काम करने का तौर तरीका है। केवल जो है से उनको है किसी न किसी प्रकार से आपस में मन मिले ना मिले, हम एक साथ रह कर करके केवल कुर्सी हथियाए रखें, इसके लिए ये लोग आपस में साथ हैं।
अच्छा, प्रेम रंजन पटेल जी, मुझे ये बताइए कि बाहर में जिस तरह से गोलियां चल रही थी छात्रों के द्वारा, या मतलब जो भी हो, जो गोलियां चल रही थी, तो उन्हें कहीं ना कहीं सपोर्ट तो मिल ही रहा होगा, बिना डरे कैसे वो गोलियां कैंपस में चला रहे हैं?
ये सब के लिए जो है से दर्शाता है कि जिस प्रकार से प्रशासन मूक दर्शक बनी हुई है, प्रशासन की तैयारी नहीं थी और सत्ता में बैठे दोनों दल आपस में पहले से तैयारी किए थे। आपने देखा होगा कि तेजस्वी यादव लगातार छात्र नेताओं के साथ और अपने लोगों के साथ लगातार रणनीति बना रहे थे, बैठकें कर रहे थे, कैसे जो है से चुनाव जीता जाए, किस प्रकार से जो भी वहां जिस प्रकार का रणनीति अपनाना हो अपनाइए, गोली चलाना हो, बम चलाना हो, मारपीट करना हो, लेकिन किसी न किसी प्रकार से चुनाव जीत कर करके आइए।
कैसे तैयारी कर रहे थे?
उसी प्रकार से सत्ता में बैठे दल जदयू के, उनके भी लोग पदाधिकारी, नेता, मंत्री, वो भी अपनी रणनीति बना रहे थे और कहीं ना कहीं सह तो ऊपर से सत्ता का मिला था, तभी तो इस प्रकार की घटनाएं हुई।
अच्छा, मोकामा में भी उपचुनाव हुआ, वहाँ पर मतलब जैसे बोला जा रहा था कि हॉट सीट माना जा रहा था, दो बाहुबली खड़े थे तो कुछ न कुछ होगा, अनंत सिंह का गढ़ माना जा रहा था, दो बाहुबली खड़े हो रहे थे तो डर बना हुआ था, लेकिन वहाँ पे बिल्कुल एकदम शांत माहौल बना हुआ, ऐसा कुछ चुनाव नहीं हुआ। और यहाँ पटना में ही रह के मुख्यमंत्री जी के अंदर, ये राजधानी में ही होके इस तरह से छात्रों के साथ हुआ।
ये चुनाव आयोग चुनाव कराती है। ये जो विश्वविद्यालय का या छात्र संघ का चुनाव होता है, ये राज्य सरकार की जिम्मेवारी होती है। लेकिन जब विधानसभा का चुनाव होता है, कोई उपचुनाव ही होता है, तो वो चुनाव आयोग कराती है। और चुनाव आयोग पर जिस प्रकार से तैयारी की थी अपने पदाधिकारियों के माध्यम से, अपने ऑब्जर्वर के माध्यम से, और जिस प्रकार से पैरामिलिट्री फोर्सेज को लगाया था, तो उससे सब कुछ जो है से किसी प्रकार का कोई ऑकरेंस नहीं हुआ। बड़े ही शांतिपूर्वक से वहां चुनाव बीत गए और चुनाव अच्छे तरीके से लोगों ने वोट भी दिया, बड़ी संख्या में लोग जो है निकल गए।
तो यहाँ पर आप किसकी गलती मान रहे हैं, किन्हें पूरी तैयारी करनी चाहिए थी? क्योंकि अगर गोली चलती तो किसी गोली तो चली ही थी, भले ही लगा नहीं किसी को, शायद लग जाती तो।
ये दोषी, मैं तो कहा कि दोषी जो है इसके लिए प्रशासन और सरकार दोनों है। सरकार कहीं ना कहीं प्रशासन के ऊपर दबाव बनाया कि आप चुपचाप रहिए, और प्रशासन मूक दर्शक बनकर करके देखती रही। जिस प्रकार से मुकम्मल तैयारी करना चाहिए था, सुरक्षा का इंतजाम करना चाहिए था, उस प्रकार का व्यवस्थाएं वो खड़ी नहीं कर सका।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो प्रेम रंजन पटेल जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और इनका कहना है कि यहाँ पर महागठबंधन भले ही एक हो, लेकिन यहाँ पे साफ पता चल रहा है कि दोनों में किस तरह से मतभेद है और दोनों ही एक दूसरे से लड़ने के लिए इस तरह से कर रहे हैं। यानी कि अगर कोई पार्टी जीत रही होगी तो दूसरे पार्टी इस तरह से कर रही होगी। चलिए हम लोग अब और भी पार्टियों से बात करते हैं कि आखिर मामला पूरा क्या है। फिलहाल के लिए बने रहे Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।